नमस्कार दोस्तों, फिन निफ्टी की इस वीडियो में आप सबका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो से पहले आपने दूसरी वीडियो जो निफ्टी बैंक निफ्टी की हम देते हैं उसे ज़रूर देखना है, उसके बाद इस वीडियो को देखना है। वो वीडियो फिर देखोगे तो ये वीडियो ज़्यादा समझ आएगी। अब हम आते हैं कि सबसे पहले हमने इसमें किया क्या कुछ है। तो देखिए, जैसे जैसे मैंने समझाया था कि यहाँ पे 18,000 की कॉल लेनी है, लाइव सेशन में भी कहा था, और हमें 18,416 तक एक अच्छी रिट्रेसमेंट भी मिली। उसके बाद हम यहाँ पे मैंने ये भी कहा था कि जब वापस कोई चीज़ वहीं पे आती है तो वापस चीज़ बाय नहीं करनी, पहली बार में ही बाय करनी है। जब दूसरी बार आती है तो वो लेवल टूट जाता है ज़्यादातर। तो फिर हमने यहाँ पे कुछ बाय नहीं करना था। और नीचे की ओर यहाँ पे मैंने कहा था कि जैसे ये टूटे 18,235 तो आपने पुट लेनी है, और हमें 18,202 तक के लेवल मिले और इस तरह से 20-22 पॉइंट यहाँ पे भी मिले और यहाँ पर भी हमें तकरीबन 30-40 पॉइंट मिल गए। तो इस तरह से कुल मिला के काफ़ी एक वॉलेटाइल मार्केट में भी हमें थोड़ा बहुत 20-40 पॉइंट ज़रूर इसमें मिल गए। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले आते हैं USD INR पे। तो USD INR में सीधा सा फार्मूला मैंने बताया हुआ रुपये में क्या करना है कि जब जब यहाँ पे आए तभी सेल करो, वरना करो ही ना। और ये लाइव सेशन मुझे किसी ने पूछा था तब भी मैंने कह दिया था कि इसे यहाँ पे आने दो 82.86 पे, जब आएगा तो वहाँ पे सेल कर देना। इसमें कोई ज़्यादा कोई बड़ा सिस्टम नहीं है, रुपये में ट्रेड करनी काफ़ी आसान है। तो कल के लिए जो तीन स्टॉक लेके आए हैं, सबसे पहले है आपका वोल्टास। तो वोल्टास में 863 के ऊपर इसने बहुत बढ़िया ब्रेकआउट दिया है और हेड एंड शोल्डर पैटर्न जो बन रहा था वो उसे उस चेन को ब्रेक करके उल्ट साइड चल पड़ा चल पड़ा है वोल्टास। और जो टारगेट होंगे वो होगा सबसे पहले 911, 928, और जब तक 863 के ऊपर बना हुआ है तो इसमें बने रहें। दूसरा जो स्टॉक है वो है परसिस्टेंट सिस्टम, और 4954 के ऊपर इसने फ्लैग के ऊपर ब्रेकआउट दिया है। और अब जो नेक्स्ट टारगेट निकल के आते हैं हार्मोनिक पैटर्न के अकॉर्डिंग वो है 5300 और 688। और ध्यान रहे फाइव फोर थाउजेंड नाइन फिफ्टी फोर के ऊपर ऊपर ही इसमें एक बुलिश पैटर्न है। तीसरा जो स्टॉक है वो है एम्फेसिस। एम्फेसिस ने ये एमा भी क्रॉस कर दिया है, तो ये बढ़िया है कि ये एमा क्रॉस कर दिया इसने। तो <clears throat> ये 200 एम है, तो 200 एमा के ऊपर क्लोजिंग देना इसके लिए काफ़ी पॉजिटिविटी है। तो 2152 जब तक उसके ऊपर है, 200 एमा के भी जब तक ऊपर है तो इसमें बने रहिए। 2294, 2380 और 2445 तक आपको टारगेट मिल सकते हैं। तो आइए अब हम आते हैं फिन निफ्टी पर कि हमने फिन निफ्टी में क्या करना है। देखिए फिन निफ्टी ने अपना बड़ा इंपॉर्टेंट लेवल 18,350 तोड़ दिया है, तो अब ये काफ़ी बेरिश पैटर्न में है। इसने प्रीवियस जो लो था 18,244 वो भी तोड़ दिया है, मतलब ये अभी और डाउन साइड खुली हुई है इसकी, और ये कहाँ जा रहा है 200 एम की ओर। तो निश्चित है, क्लियर है कि उस तरफ जा रहा है। और कल जैसे ही आज का लो टूटेगा और पाँच पाँच मिनट की तीन कैंडल बनती हैं इसके नीचे 18,208 जो आज का लो है उसके नीचे आपने 18,300 की पुट ले लेनी है और टारगेट 18,138 और 18,083 तक के आपको मिल सकते हैं। इतनी जल्दी आपने इसमें कॉल ना मत बाय करना <clears throat> क्योंकि इसके नीचे भी 50 एम है तो मार्केट यहाँ तक भी गिर सकती है। अगर थोड़ा सा कोई रिस्क ले सकता है तो रिस्क लेने का तरीका बताता हूँ कि 18,083 200 एम पता है आपको कि यहाँ से रिवर्स होती है ज़्यादातर मार्केट, तो एक बार एक छोटा सा चांस लेके देख लेना, 18,000 की कॉल जरूर बाय कर लेना यहाँ पे, पर जैसे ही इसके नीचे जाए तो निकल जाना, ठीक है, क्योंकि नीचे वेमा है वो अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा। वेमा क्या होता है, वीकली एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज, तो वहीं से रिकवरी आने के चांसेस ज़्यादा हैं। तो 17,940 पे आकर आपने 17,700 कॉल बाय करनी है और एस एल रखना है 17,833 का। तो यहाँ तक अगर मिल भी जाए लो तो यहाँ पे उल्टा आप चार लोट और बाय करें, यहाँ दो करेंगे तो चार कर लेना ताकि एवरेज बन जाए, फिर ऊपर की ओर या तो एवरेज पे निकल जाना, चार लोट यहाँ से निकाल लेना, दो लोट होल्ड करके ऊपर की ओर 70,940। क्यों? क्योंकि इससे आपका जो बाय लेवल है वो नीचे आ जाएगा, क्योंकि मार्केट की रिट्रेसमेंट ज़्यादा से ज़्यादा 70,833 तक भी जा सकती है, क्योंकि 70,833 भी एक अच्छी सपोर्ट है चार्ट पैटर्न के अकॉर्डिंग। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ और कुछ नहीं, वरना सबसे ज़्यादा चांसेस यही है कि 50 एम से मार्केट काफ़ी ज़्यादा रिकवर होगी। थोड़ा रिस्क लेना पड़ेगा आपको यहाँ पे, थोड़ा बड़ा सौ सवा सौ पॉइंट का, वरना सब कुछ ठीक रहने के चांसेस ज़्यादा है। तो आपको टारगेट क्या मिलेंगे, 18,030, 18,083, 18,183 और बाकी मैंने आपको बता ही दिया है कि इसके नीचे आपने पुट लेनी है। अब आते हैं कि हो सकता है कि कल गैप अप ओपनिंग हो जाए, मैं नहीं कहता, वैसे ही अगर बाय चांस अगर हो जाती है और हो सकता है क्रूड गिर जाए 80 डॉलर पे आ जाए, और जो कुछ भी मैंने निफ्टी बैंक निफ्टी में बताया कि हो सकता है वैसा ना हो, तो क्या होगा, मान लो मार्केट ऊपर आ जाती है तो आपने जो कॉल बाय करनी है वो आपने बाय करनी है अठारह पाँच सौ के ऊपर ही। जैसे ही अठारह पाँच सौ के ऊपर आए तो आपने 18,400 की कॉल बाय करनी है और नीचे जो स्टॉप लॉस लगाना है वो लगा लेना 18,477 का। ये स्टॉप लॉस क्योंकि ये 20 एम है, 20 एम काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है और इसके जो टारगेट रहेंगे वो रहेंगे, इसे थोड़ा नीचे कर लीजिए, और जो टारगेट रहेंगे वो रहेंगे 18,527, 18,577 और 588। ये फाइनल टारगेट आपका कल का होना चाहिए अगर शॉर्ट कवरिंग आती है तो। तो ये था कंप्लीट ट्रेड सेटअप फिन निफ्टी का, USDINR और तीनों स्टॉक्स। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद है जरूर लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए और लोगों को ताकि पता चल सके कि मार्केट बड़े ही टेक्निकली और मैथमेटिकली चलती है, इसमें कोई तुक्केबाजी नहीं चलती। थैंक यू, धन्यवाद।